आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ साउथ की बहुत ही फेमस rasam की रेसिपी। rasam को अलग अलग तरीके से बनाया जाता है, टमाटर से बनाया जाता है, इमली से बनाया जाता है, दाल के साथ बनाया जाता है। आज जो मैं वैरायटी बनाने वाली हूँ वो है pepper rasam, यानी काली मिर्च वाली rasam. बहुत ही आसान है बनाना, बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही फ्लेवरफुल है और प्लेन स्टीम Rice के साथ जब आप इसे खाएंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा, इतना अमेजिंग बनता है ये। तो घर की चीज़ों से बिना मेहनत के अगर आपको कोई हेल्दी डिश मिलती है तो क्यों ना उसे ट्राई किया जाए, है ना। pepper rasam या काली मिर्च वाली rasam बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इमली लिया है। सूखे इमली का इस्तेमाल करें, इसे पानी में हम भिगो के दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि इमली जो है वो फूल जाए। अगर आपको जल्दबाजी है तो इसे गर्म पानी में भिगो दे, उससे ये पंद्रह से बीस मिनट में फूल जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से रब करके इसके अंदर का पल्प निकाल लेंगे। इसे हम एक बड़े बर्तन में डाल देंगे और उसके बाद रब करके इसके पल्प को निकाल लेंगे। जो बीज और धागे जैसे जितने रहते हैं ना वो सारे अलग निकाल लें। पूरा पल्प जो है ना वो स्मूथ होना चाहिए। तो आप चाहिए तो हथेलियों से ऐसे छान के निकाल लें, नहीं तो आप इसे स्ट्रेनर से भी छान के निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने ये जो बीज वगैरह है वो निकाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि ये जो पल्प है उसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे दो कप के करीब आप इसमें पानी डाल दें। पानी डालने के बाद हम इसे एक बार मिक्स करेंगे और उसके बाद इसे छान लेंगे। छानना इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको लगता है कि इमली के जो धागे हैं वो आएंगे खाने में तो आप इसे अच्छे से छान लें। तो ये देखिए छानने के बाद ना ये सारे जो थ्रेड्स हैं वो निकल जाते हैं। तो ये हमारा इमली का जो रस है वो पूरा ही स्मूथ हो गया यूज़ करने के लिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, जहाँ पे हम काली मिर्च और जीरा को कूट लेंगे। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने काली मिर्च लिया है, एक बड़ा चम्मच जीरा ले ले और इसमें लहसुन डाल दे। तो लहसुन आपको कम से कम पंद्रह से सोलह इस्तेमाल करने हैं। मैंने यहाँ पे छोटे वाले लहसुन इस्तेमाल किए हैं। इन तीनों को अच्छे से क्रश कर ले, ये देखिए ऐसे। तो कूटने के बाद मसाला का जो टेक्सचर है वो ऐसा हो जाएगा। तो इसे हमें पीसना नहीं है, इसे हमें कूटना है। तो ये हो गया हमारा pepper rasam का मसाला। अब हम क्या करते हैं, Rice बना लेते हैं, उसके बाद rasam बनाएंगे। तो यहाँ पे एक ग्लास मैंने चावल लिया है। मैंने यहाँ पे डेली यूज़ में होने वाली बासमती Rice का इस्तेमाल किया है। आप इसमें कोई भी चावल इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको खाना है। चावल को पानी से अच्छे से धो लें और उसके बाद हम इसे प्रेशर कुकर में पका लेंगे। तो यहाँ पे Rice और rasam दोनों मैं साथ में बता रही हूँ, इसलिए Rice का भी जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। वैसे Rice तो आपको आता ही होगा बनाने। तो यहाँ पे ये चावल को मैंने धो लिया है। अब हम इसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे। तो जब भी आप चावल बनाएं ना तो पानी की मात्रा जो है वो ध्यान में रखें। अगर आपको पुलाव के लिए Rice बनाना है तो पानी डेढ़ गुना इस्तेमाल करें और नॉर्मल खाने के लिए पौने दो कप, मतलब जितना चावल लेना उसका डेढ़ गुना या फिर पौने दो कप पानी का इस्तेमाल करना है। पौने दो कप में Rice जो है वो एकदम परफेक्ट बनेगा जो rasam के साथ खाएंगे आप। तो यहाँ पे नमक डाल दें और उसके बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करें और हाई फ्लेम पे दो सीटी लगाएं। दूसरी सीटी लगते ही गैस को बंद कर दें और कुकर को अच्छे से ठंडा हो जाने दें। जब कुकर खुद से ठंडा हो जाएगा तब आप इसे खोलें, बीच में नहीं खोलें। तो यहाँ पे दूसरी सीटी लग गई है, गैस को बंद किया मैंने। अब हम क्या करेंगे ना, इसे सावधानी से खोल लेंगे। तो यहाँ पे हमारी Rice जो है वो बन के तैयार है और rasam का मसाला जो है वो हमने बना के रखा है। तो अब हम क्या करते हैं कि चलेंगे rasam बनाने के प्रोसेस में।
तो rasam बनाने के लिए किसी भी पतीले या कढ़ाई में तेल गरम करें। मैंने यहाँ पे चार चम्मच तेल गरम किया है। तेल के गरम होते ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे और इसके बाद डेढ़ छोटी चम्मच हम इसमें राई या सरसों डाल देंगे। तीन से चार सूखे लाल मिर्च डाल दें और करी पत्ता डाल दें। इन सबको अच्छे से पका लें। जैसे ही राई और मिर्ची पक जाएगी, हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो दो टमाटर को मैंने ऐसे बारीक काट के रखा है। टमाटर को आप चाहिए तो मैश करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे ऐसे मिक्स करेंगे और सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देंगे। टमाटर जितना ज़्यादा अच्छे से पकेगा, rasam आपका उतना ही अच्छा बनेगा। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दें। टमाटर को जल्दी पकाना है तो आप इसमें नमक भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हल्दी को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब जो इमली का पानी हमने बना के रखा है ना, ये इमली का रस, वो इसमें डाल देंगे। तो इमली का जो पानी है वो बहुत ही खट्टा होता है, तो इसे बैलेंस करने के लिए आपको इसमें एक्स्ट्रा पानी डालना है। तो दो कप पानी वापस डाल दें और इसके बाद हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे, एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। अब हम यहाँ पे वो मसाला डाल देंगे जो हमने क्रश करके रखा है, यानी काली मिर्च, जीरा और लहसुन का। तो दो बड़े चम्मच आप ये मसाला डाल दें, स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अगर आपको इसे तीखा बनाना है तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सूखे लाल मिर्च डाला है और जो काली मिर्च है उसका भी तीखापन रहेगा, तो मैं यहाँ पे मिर्ची नहीं ऐड कर रही हूँ। इन सबको अच्छे से मिला देंगे और घड़ी देख के 10 से 12 मिनट धीमी आंच पे आप इसे पकने दें। तो यहाँ पे पैन को कवर कर देती हूँ मैं और गैस का फ्लेम जो है वो धीमा कर दें। थोड़ी देर बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे हमारा rasam जो है वो पक गया, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। Rasam के बहुत सारे फ़ायदे हैं, मतलब ये हमारी इम्यूनिटी तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है। आप इसमें सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, दाल भी डाल सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनली जो rasam है वो ऐसे ही बनता है। तो यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद ले चलेंगे इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो rasam जो है वो जब उसे सर्व करें ना तो केले के पत्ते में सर्व करें तो मज़ा ही आ जाता है। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे ये जो मैट है इसके ऊपर ही ये बाल्टी रख दी है और इसमें ये rasam डाल दिया। Rasam को देख के आपको ये ख्याल आएगा कि इसमें क्या ही टेस्ट होगा, ना इसमें दाल है ना सब्जी है, एकदम पानी जैसा। लेकिन ये इतना फ्लेवरफुल है ना कि क्या बताऊँ, मतलब एक निवाला आप इसका खाएंगे ना जब Rice के साथ मिक्स करके, तो आपको लगेगा कि कितना, कितनी अच्छी डिश आपने खाई है। बहुत ही, बहुत ही अमेजिंग डिश है। Rasam को आप Rice के साथ सर्व करें, प्लेन स्टीम Rice के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे सूप की तरह भी पी सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही पसंदीदा और बहुत ही अमेजिंग rasam जो है वो बन के तैयार हो गया है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे ना मैं इसे Rice के साथ भी सर्व करके दिखा देती हूँ। तो Rice सर्व करने के लिए एक कटोरी में आप Rice को ऐसे भर दें और उसके बाद इसे अच्छे से प्रेस कर दें। अब इस कटोरी को हम सर्विंग प्लेट में ऐसे उल्टा कर देंगे। केले के पत्ते में सर्व करेंगे तो इस डिश की जो रिचनेस है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे ये Rice रखा मैंने और इसके ऊपर हम ये rasam डाल देंगे। तो rasam जो है वो यहाँ पे ऐसे सेंटर में डाल दें। मैंने यहाँ पे टमाटर डाला है जिसकी वजह से टमाटर जो है वो ऐसे थोड़ा ऊपर दिखेगा। अगर आप टमाटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ इमली का इस्तेमाल करेंगे तो ये और भी पतला ऐसे दिखेगा।
तो बस यहाँ पे आपको क्या करना है कि थोड़ा सा करी पत्ता लगा देना है, बस डेकोरेशन के लिए ज़रूरी नहीं है। और इसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व करना है। इस डिश को बनाने में या फिर इसके नाम में या प्रोनाउंस करने में मुझसे कोई भूल हो गई हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो आप इस rasam Rice को ऐसे हाथ से खाएं, आपका दिल खुश हो जाएगा। इतना टेम्पटिंग, इतना मज़ेदार लगता है ना कि क्या ही बताऊं। आप इस rasam की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये डिश आपको बहुत पसंद आएगी।